आज की इस बहुत ही स्पेशल वीडियो में मैं career एडवाइस देने वाला हूं आपको। हाँ जी, ये एक मोटिवेशनल वीडियो भी है, पर इस वीडियो के एंड तक मैं आपको ऐसे स्टेप्स देने वाला हूं जो आप फॉलो करके ना अपने सपने पूरे कर सकते हो। आपको मेरी क्यों सुननी चाहिए? मैं खुद 25 साल का हूं। पिछले 3 साल से मैंने 2 कंपनी स्टार्ट की हैं। पहली कंपनी है हमारे इंग्लिश YouTube चैनल के बारे में जिसका नाम है beerbiceps. पिछले 3 सालों में हमने 1.4 मिलियन सब्सक्राइबर्स पाए हैं वो चैनल पर। और दूसरी कंपनी है मंक एंटरटेनमेंट। ये एक डिजिटल मीडिया कंपनी है जो हम पिछले 1.5 सालों से चला रहे हैं। पिछले 3 सालों में मैं बहुत सारे ऐसे इंसानों से मिला हूं जो बहुत सक्सेसफुल बने हैं अपने खुद के करियर्स में, और उनसे मैंने बहुत सारे ऐसे career एडवाइस लिए हैं, career के टिप्स लिए हैं, और वही टिप्स मैं आपसे इस ranveerallahbadia चैनल पर शेयर करना चाहता हूं ये वीडियो में। तो चलो, पहला टिप है ये। Firstly, the biggest mistake of your life will be not taking a risk. इसका मतलब है कि देखो, अगर आप 22 साल के हो, अगर आप 22 साल से कम हो, तो यही आपकी उम्र है रिस्क लेने के लिए। 25 टू 35 एक ऐसा एज ब्रैकेट होता है जहां आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फैमिली स्टार्ट करना। अगर आपने शादी कर ली या शादी के बाद आपके बच्चे हो गए, तब आपके लाइफ में ना बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऐड हो जाते हैं। अगर आपको लाइफ में बड़ी गेम खेलनी है, अगर आपको लाइफ में कुछ करके दिखाना है, तो आपको लाइफ में एक बहुत बड़ी रिस्क लेनी पड़ेगी। यही अच्छा होगा कि रिस्क आप ये 22 टू 25 के एज में ले लें। तो रिस्क क्या हो सकती है? वो रिस्क एक बिजनेस की रिस्क नहीं होती, वो रिस्क होती है choosing the career that you desire. मेरा दूसरा टिप है ये, if you choose a job that you enjoy, you will not work for a single day for the rest of your life. पूरी लाइफ के लिए यही लाइन याद रखो। अगर आपने खुद का career एक ऐसे प्रोफेशन में चुना, एक ऐसी जगह चुना जहां आपकी पैशन भी उसी career में है, उसी जॉब में है, तब आपका जॉब आपके लिए एक जॉब नहीं होगा, आपका जॉब आपके लिए फन होगा, एक हॉलिडे जैसा होगा। और अगर आपको सच में career में दूर जाना है तो आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, और अगर आपको ज्यादा हार्डवर्क करना है तो यही अच्छा होगा कि आप हार्डवर्क एक ऐसे जॉब में करें जहां आपको मजा भी आ रहा है। तब वो मजे में ना आपको पता भी नहीं चलेगा कि यार मैं हार्डवर्क भी कर रहा हूं। इसलिए हमेशा जो आप एक career चुन रहे हो, एक ऐसा career चुनो जहां आपको मजा आए, वो चीज करने में आपको एंजॉयमेंट मिलनी चाहिए। तीसरा टिप है ये, not listening to your parents, not being over obedient. पहले तो आपको ये जानना है कि आपके माता पिता हमेशा आपका भला ही चाहते हैं, पर वो समझने के बाद आपको ये समझना चाहिए कि हमारे माता पिता की जनरेशन ना एक बहुत अलग समय पे जी रही थी, और अब हम एक ऐसे समय में रह रहे हैं जहां हमारे बहुत सारे career ऑप्शंस हैं। हमारे मुट्ठी में है इंटरनेट और सोशल मीडिया। YouTube की दुनिया ले लो, ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने YouTube की दुनिया से अपने ड्रीम्स फुलफिल किए हैं। इन सब लोगों ने अपने सपनों को पूरा किया है एक अनकन्वेंशनल career का रोड चुन के।
यही मैं कहना चाहता हूं आपसे कि देखो, हमारी पेरेंट्स की जनरेशन ना, जब वो यंग थे तब बहुत लिमिटेड career ऑप्शंस हुए करते थे। या तो आप डॉक्टर बन जाओ, या इंजीनियर बन जाओ, या लॉयर बन जाओ, या एक अकाउंटेंट सीए बन जाओ, या फाइनेंस में कुछ करो, या एक एमबीए कर लो। वो सिचुएशन होती थी अप टू 2010। पर 2010 के बाद सोशल मीडिया का वेव आया है। हम एक ऐसे समय में रह रहे हैं जहां आप कोई भी हॉबी ले सकते हो और उसे स्किल बना सकते हो सोशल मीडिया यूज करके। That is the power of living in 2018। कोई भी career पॉसिबल है इस साल में, इस युग में, और उसका ही फायदा आपको उठाना चाहिए। आप इंडिया के कोई भी कोने में हो, आप इंडिया के कोई भी छोटे से टाउन, छोटे से गांव में भी हो, तब भी आप एक प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हो, सोशल मीडिया पर दूसरे लोगों को सेल कर सकते हो वो प्रोडक्ट। और अब बात आती है one flaw of the Indian society. आपको पहले तो ये जानना चाहिए कि मैं खुद एक बहुत ही पेट्रियोटिक इंसान हूँ और मेरा खुद का सपना है कि 2030 तक, 2040 साल तक इंडिया को हमें वर्ल्ड की नंबर 1 कंट्री बनानी चाहिए। इंडिया की यूथ की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि we together should make India the number 1 country in the world. पर अब अगर वर्तमान देखा जाए, भविष्य आप भूल जाओ 2 मिनट के लिए और वर्तमान देखो, तो प्रेजेंट सिचुएशन क्या है। हमारी पेरेंट्स की जनरेशन और ग्रैंड पेरेंट्स की जनरेशन ना बहुत ही जजमेंटल है। अगर कोई बच्चे ने एक अनकन्वेंशनल career चुन लिया, स्पोर्ट्स का career चुन लिया, या एंटरटेनमेंट का career चुन लिया, या सोशल मीडिया चुन लिया, या तो अगर बिजनेस भी चुन लिया, तो वो जनरेशन ना बहुत बार इन बच्चों को थोड़ा जज करती है। वो जनरेशन कहती है कि बेटा यार क्या कर रहे हो, डिग्री कर लो, डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, क्योंकि वो जनरेशन वो पुराने ज़माने में अटकी हुई है, मेंटली वहाँ अटकी हुई है। वो जनरेशन सोशल मीडिया नहीं समझती, इंटरनेट नहीं समझती, वो सब कॉन्सेप्ट हमारी जनरेशन समझती है। ये भी चीज़ आपको बहुत ध्यान से अंडरस्टैंड होनी चाहिए। देखो, अगर कोई भी रेवोल्यूशनरी का एग्जाम्पल लिया जाए, चाहे वो स्टीव जॉब्स हो, या चाहे वो विराट कोहली हो, या चेतन भगत हो, कोई भी इंसान जिसने एक बहुत बड़ा career अब बना लिया है, जब वो career स्टार्ट कर रहे थे ना, तब बहुत लोग उन पर हंसते थे, उन्हें कहते थे कि या तू राइटर बन रहा है, या स्पोर्ट्स में जा रहा है, या ऐसे बिजनेस करेगा, तेरा ये सपना है, नहीं होगा पूरा। हमेशा जब आप कोई भी बड़ा बिजनेस स्टार्ट करने वाले हो ना, बहुत लोग ऐसे ही कहते हैं। मुझे भी बहुत लोग ने ऐसे ही कहा था। पर इसमें टेक अवे ये होना चाहिए, when people point out your flaws, people are only pointing out their flaws. अगर लोगों को लगता है कि यार अगर मैंने ये career स्टार्ट किया ना, मैं नहीं कर पाता, तब वो आपसे कहते हैं कि यार तू नहीं कर पाएगा। वो आपको समझना चाहिए। तो आपका जो भी सपना है, जो भी ड्रीम career है, उसे चेज करने लगो। और अब आता है हमारा फिफ्थ पॉइंट। बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि यार हाँ यार मेरी ड्रीम ये है, मेरा पैशन ये है, पर पैसे कहाँ से आएंगे। आपको ये भी जानना चाहिए कि पैसा ना है इस दुनिया में।
Indian economy has changed, Indian business opportunities have changed. अगर आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना लेते हो, अगर आप एक ऐसा बिजनेस स्टार्ट कर लेते हो जो कोई भी इंसान के लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा, वो प्रोडक्ट इंडिया में जरूर बिकेगा। इंडिया की पॉपुलेशन इतनी बड़ी है, इंडिया का मार्केट इतना बड़ा है। जो लोग ऐसे कहते हैं ना कि यार नहीं मैं ड्रीम को फॉलो नहीं कर सकता हूं क्योंकि I need to earn money, I feel those people are not trying hard enough. 2018 में जो भी आपकी career चॉइस है, जो भी आपको लाइफ में करना है, वो सब पॉसिबल है सोशल मीडिया की वजह से। अब बात आती है आपकी हसल की। लाइफ का एक ही रूल है, अगर आप हार्ड वर्क करोगे आपके लाइफ का कोई भी सपना पूरा हो सकता है। 2018 का हैक है ये, चीट कोड है ये, नेटवर्किंग। इसका मतलब है बाहर जाके दूसरे लोगों से मिलना। अगर आपको कोई फील्ड में career स्टार्ट करना है, वो फील्ड में बिजनेस स्टार्ट करना है, तो उसका चीट कोड है नेटवर्किंग। वही फील्ड में जाके आपसे बड़ी उम्र के लोगों से बात करना। जब आप कोई एक्सपीरियंस बंदे से बात करते हो ना, वो गाइड करते हैं कि अच्छा तेरे को ये बिजनेस खोलना है तो मेरा एक ये दोस्त ना वही बिजनेस कर रहा है, उनसे मिल लो। अगर आपने खुद का नेटवर्क थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बना लिया ना, तो वो नेटवर्क खुद से ग्रो होने लगता है। आप एक इंसान से मिलते हो और वो इंसान दूसरे इंसान से लिंक करता है। तो ये कभी मत कहना कि यार मुझे पैसा कमाना है इसलिए मेरी ड्रीम पॉसिबल नहीं है। 2018 में वो एक्सक्यूज चलती नहीं। अगर आपको सच में ड्रीम चेज करनी है तो वो पॉसिबल है इस युग में, वही आपको जानना चाहिए। और फाइनल पॉइंट है ये, अगर आपको इन सब पॉइंट से कोई भी फायदा नहीं हुआ है तो ये है आपका रियल वर्ल्ड प्रैक्टिकल सोल्यूशन। आपको करनी चाहिए इंटर्नशिप्स। अगर आप कॉलेज में हो तो अब आपको करनी चाहिए कॉलेज समर इंटर्नशिप्स। अपने कॉलेज के वेकेशन में ना ऐसे टाइम वेस्ट मत करो, इंटर्नशिप्स करो, दूसरे फील्ड्स के बारे में कुछ जानो। अगर आपको ये भी पता नहीं कि आपकी पैशन क्या है ना लाइफ में, वो आपको इंटर्नशिप से पता चलेगी। इंटर्नशिप से आपका नेटवर्क भी तगड़ा हो जाएगा, आपको एक्सपीरियंस भी मिलेगा और आप ये जानोगे कि यार हाँ ये है मेरी पैशन, ये है मेरी career चॉइस। इंटर्नशिप है आपका सोल्यूशन। यही है मेरा फाइनल सजेशन मेरे सब भाइयों और सब बहनों के लिए। आपको यही जानना चाहिए कि आपके लाइफ में ना अगर आपको कुछ भी अचीव करना है वो एंटायरली आपके हाथों में है। अगर आप एक ऐसे इंसान हो जो दूसरों के ओपिनियन से डरते हैं, आप कॉन्स्टेंटली ये सोच रहे हो कि यार लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे, तब it's not worth chasing your dreams. तब आपको अपने सारे सपने भूलने चाहिए और वहीं लोगों के ओपिनियंस को ज्यादा महत्व देना चाहिए। पर अगर आप एक ऐसे इंसान हो जिसको पूरी लाइफ खुश रहना है, हैप्पी रहना है, चेज your own dreams. खुद से ये सवाल पूछो, ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या है कि आप हैप्पी रहेंगे लाइफ के लिए या अभी प्रेजेंट सिचुएशन में लोगों की जजमेंट अवॉइड करके हैप्पी नहीं रहेंगे। Happiness is not a destination, it is a journey. बहुत लोग ऐसे सोचते हैं कि यार हाँ कल ना मैं मेरी ड्रीम्स को चेस कर लूंगा, आज चल ड्रीम्स को जाने देते हैं, आज कन्वेंशनल career करते हैं, जो मुझे खुद नहीं करना है वो अभी मैं करूंगा और बाद में मैं ड्रीम्स को चेस करूंगा। वो एक बहुत ही गलत थिंकिंग है। This is the time to take a risk, go and chase your dreams right now, keep hustling.